Hello everyone, welcome to Divija tutorial classes. ये हमारा Political science का एमसीक्यू सीरीज के फोर्थ लेक्चर है। जो भी बच्चे पिछले लेक्चर नहीं देखे हो पहले जाकर पार्ट वन से पार्ट थर्ड तक देख ले, उसके बाद पार्ट फोर्थ लेक्चर देखे, क्योंकि उसमें भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं हम NTSE का और स्टेट वाइज भी। जैसे मान लीजिए बिहार हो गया आपका, महाराष्ट्र हो गया, चंडीगढ़ हो गया, इन सारे स्टेट से रिलेटेड क्वेश्चन कराए हैं और साथ ही एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी कराए हैं और जो उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो भी मेरे द्वारा कराया गया। या हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में कराया जा रहा है ताकि हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बच्चों को दिक्कत ना रहे। ठीक है, देखिए जो भी बच्चे अगर पीडीएफ डिमांड कर रहे हैं कि हमें पीडीएफ चाहिए सर, तो उनको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको लिंक एक डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा, वहाँ से आप जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन आप इजीली कर सकते हैं। ठीक है, तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो इससे ये फ़ायदा हुआ कि जो भी हम चीज़ें कराएंगे, जैसे सर भी आपका मेट करवाते हैं तो एमसीक्यू जो करवाते हैं वो भी जाकर आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं उसका पीडीएफ, और मैं भी जो पढ़ाता हूँ वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल आप लोग आज ही ज्वाइन कर लें। ठीक है, तो आज अपने नेक्स्ट लेक्चर की ओर हम आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है आज के लेक्चर का। ओके, देखिए, which of the following is location is not correct, यानी जो भी ये लोकेशन दिया गया है, जैसे यूनेस्को है गया, आईएलओ हो गया, एफएओ हो गया, इसमें से किसका लोकेशन जो है सही नहीं है। ठीक है, यानी इसमें ये बताना है। देखिए सबसे पहले हम इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हम जान जाते हैं। जैसे जब भी हम क्वेश्चन कराते हैं तो क्या जो भी इंपॉर्टेंट ड्यूटी फैक्ट होता है क्वेश्चन से रिलेटेड वो पहले करवाते हैं। तो आज भी वही शुरू करेंगे। पहले हम यूनेस्को के बारे में, ILO, F F A O, international court of justice के बारे में बताएंगे और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होगा आप इसे नोट डाउन कर लेंगे जो हम बताएंगे, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आने के चांसेज होते हैं जो हम इंपॉर्टेंट फैक्ट बताते हैं उससे रिलेटेड। इसीलिए आप लोगों को बार बार बोलता हूँ कि आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। ओके, चलिए यूनेस्को के बारे में हम थोड़ा सा जानते हैं। देखिए यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है आपका? पेरिस में है। ठीक है, तो देखिए ये आपका ऑप्शन ऐसे ही सही हो गया कि यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है आपका? पेरिस में। यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. ये कब स्टेब्लिश किया गया था आपका? 16 नवंबर 1945 में स्टेब्लिश किया गया था। कब? 16 नवंबर 1945 में। इसमें कितने मेंबर होते हैं? 195 मेंबर, एक सौ पंचानवे मेंबर होते हैं। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं आईएलओ के बारे में। आईएलओ का फुल फॉर्म क्या होता है? International labour organisation. ये कब स्टेब्लिश किया गया था आपका? 1919 में।
ठीक है, इसमें कितने मेंबर होते हैं? 197 मेंबर होते हैं। ठीक है, और ये इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो आपका इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में, जो आपका ऑप्शन में दिया गया है, तो ये भी ऑप्शन नंबर दो भी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। F A O, F A O का फुल फॉर्म क्या होता है? Food and food and agriculture organisation. ये कब इस्टेब्लिश हुआ था? 16 अक्टूबर 1945 में इस्टेब्लिश हुआ था। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? रोम यानी इटली में, रोम यानी इटली में। ठीक है, देखिए ये क्या दे रखा है? ब्रूसली दे रखा है, तो ये ऐसे ही गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। इसमें international international court of justice, international court of justice का हेडक्वार्टर कहाँ है? ये तो ये आपका हेडक्वार्टर है हेग। ठीक है, हेग ये कहाँ है? नीदरलैंड में है। ठीक है, हेग अगर यहाँ हेग ना दे दे कर नीदरलैंड भी दे देगा तो आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे। ठीक है, देखिए और इससे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से भी थोड़ा कुछ जान जाते हैं इसके बारे में। देखिए ये एक यूएनओ, यूएनओ मतलब यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसके बारे में भी हम लास्ट लेक्चर में बताए थे। तो यूएनओ का ये पार्ट है, अंग है, और इसमें जो भी चीफ जस्टिस चीफ जस्टिस होते हैं वो यूएनओ के द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं। ठीक है, इससे जुड़ी एक क्वेश्चन होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यूनेस्को का आपका हेडक्वार्टर क्या है? पेरिस में, ये सही है। आईएलओ का कहाँ है? जनेवा में। एफएओ का क्या है? ब्रूसली, यानी ये ब्रूसली ना होकर कहाँ है इसका? एफएओ का आपका रोम में है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। इसमें इनकरेक्ट चुनना था ना, नॉट करेक्ट, तो आपका आंसर सी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following statement about the international court of justice is not correct. मतलब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से कौन सा सही नहीं। देखिए चंडीगढ़ में आया हुआ है। ठीक, तो देखिए पहले इसमें दे रखा है option it is a principal judicial organ of United Nation. अभी बोले ना कि ये आपका international court of justice United Nation का एक पार्ट है, तो ये ऐसे ही सही हो गया। बताना है कौन सही नहीं है। इट्स जज आर इलेक्टेड, हाँ इसके जो जज होते हैं वो इलेक्ट करके आते हैं। थर्ड क्या है? Its decisions are not enforceable. देखिए यही आ गया, यही तो इनकरेक्ट है। कैसे? मान लीजिए कोई भी कोर्ट अपना डिसीजन देता है तो क्या वो इनकरेक्ट होता है, इनफोर्सेबल होता है, क्या उसे इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा? इम्प्लीमेंट किया जाता है ना, तो ये तो इधर ही गलत हो गया, तो आगे बढ़ने की जरूरत नहीं था। आपका आंसर क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए ये भी चंडीगढ़ में आपका आया हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the civil court does not deal with, civil जो कोर्ट है वो क्या डील नहीं करता है। तो थोड़ा सा सिविल कोर्ट के बारे में जान लेते हैं। देखिए सिविल कोर्ट डील क्या चीज़ को करता है, civil court deal with private control, private controversy, जो आपका प्राइवेट अफेयर होता है। जैसे कहने का मतलब हो गया कि आपकी, आपकी इंडिविजुअल कोई लड़ाई होता है तो उसको डील करता है सिविल कोर्ट। जैसे मान लीजिए लैंड डिस्प्यूट है, तो लैंड डिस्प्यूट में मान लीजिए कि कभी दो भाई होते हैं या कोई पड़ोसी से लड़ाई होता है ना, तो इस मैटर को सिविल कोर्ट डील करता है। फिर से लैंड लॉर्ड टीनेंट डिस्प्यूट, जैसे मान लीजिए आप देखे होंगे ना, जैसे जमींदार वगैरह होते हैं कि आप किसी को खेत लीप, आप खेत किसी को दे देते हैं कि आप इस पे फसल उपजाओ और आप फसल आधे रख लेना और आधे हमें देना, उनसे भी कभी-कभी लड़ाई हो जाती है जो मालिक होते हैं उनसे, तो ये भी कोर्ट में चला जाता है लड़ाई, तो ये भी सिविल कोर्ट डील करता है। ऑफेंस लाइक थेफ्ट, देखिए हाँ जो यहाँ लिखा है चोरी जैसा अपराध, चोरी जैसा अपराध को कभी भी सिविल कोर्ट डील नहीं करता है। तो आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, सी। ओके, ये सिविल कोर्ट से जुड़ी ये आपका जानकारी है, आप इसे याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका फोर्थ क्वेश्चन है, in the context of Panchayati Raj which one of the following is a true about Gram Sabha. देखिए पहले हम पंचायती राज के बारे में आप लोगों को बताए थे, ठीक है, जो भी बच्चे पंचायती राज के बारे में हमारे पिछले लेक्चर देखे होंगे, सॉरी, वो पंचायती राज के बारे में जानते होंगे कि पंचायती राज से जुड़े हमने कुछ चीज़ें आप लोगों को बताए थे, ठीक है, कि पंचायती राज क्या होता है, पंचायती राज कब इस्टेब्लिश हुआ था। तो देखिए पंचायती राज किस अमेंडमेंट के द्वारा आया था, तो पंचायती राज हमारा सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के द्वारा आया था। कौन से अमेंडमेंट के द्वारा आया था? जो पंचायती राज है यह हमारे सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के द्वारा आया था। कौन से अमेंडमेंट के द्वारा? सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के द्वारा आया था, ठीक है। और ये जो था आपका मुंशी सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के द्वारा आया था, और एक जो था सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के द्वारा हमारा म्युनिसिपालिटी आया था। ये कब आया था? 1992 में। 1992 में भी पंचायती राज आया था और म्युनिसिपालिटी। पंचायती राज यानी लोकल एरिया में, जैसे रूरल एरिया में लागू किया जाता है, और आपका म्युनिसिपालिटी अर्बन एरिया में। आपको ये सब बताए हैं, ठीक है। पंचायती राज किस कमेटी के द्वारा आया था? बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा इनका एवोल्यूशन हुआ था। और पंचायती राज सबसे पहले कहाँ लागू किया गया? राजस्थान में, नागौर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। आपको ये सब बताया गया है कि देखिए अब हम थोड़ा जान जाते हैं ग्राम सभा के बारे में। ग्राम सभा क्या होता है? ग्राम सभा होता है, ये भी पंचायती राज का एक पार्ट होता है। जैसे मान लीजिए कि किसी भी गांव में ना अगर कुछ डेवलपमेंट लाना होता है, कोई नियम और कानून बनाना होता है, तो कुछ लोग मिलकर डिस्कस करते हैं, लोकल गवर्नमेंट जो भी उनसे जुड़े होते हैं वो मिलकर डिस्कस करते हैं, नियम और कानून बनाते हैं, उन्हें ग्राम सभा कहते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ ऑप्शन दिए रखा है, This is the top most tier of tier of the Panchayat Raj. ये जो ग्राम सभा है टॉप मोस्ट टायर होता है पंचायती राज के, नहीं, गलत है ना जी, ये आपका सही नहीं होगा। आगे क्या है, it consisting of all the B voter residing in the jurisdiction of all jurisdiction of a village panchayat. इसमें जितने भी देखिए ऑप्शन यहाँ से भी देख सकते हैं, इसमें आपका हिंदी में लिखा है, इसमें ग्राम पंचायत, देखिए अधूरा लिखा हुआ है, चलिए इंग्लिश में आगे बढ़ते हैं। It consisting of all the B voter residing in the jurisdiction of of a village panchayat. मतलब कह रहा है कि जो भी अगर विलेज में अगर कोई जुडिक्शन देना होता है तो सारे लोग मिल के देते हैं। हाँ देखिए गांव में अगर कोई भी अगर न्याय करना होता है तो जो भी ग्राम सभा से जुड़े लोग होते हैं वो मिलकर नियम और कानून बनाते हैं, तो वही मिलकर नियम न्याय की भी बात करते हैं। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बताए हैं आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, और जो पंचायती राज वाला लेक्चर भी हम पीछे लास्ट लेक्चर में दिए थे तो वहाँ भी आप देख सकते हैं। आज का आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि eligibility for a regional party to be recognise as a national party. ये कहाँ आया था, हमारे चंडीगढ़ एग्जाम में आया हुआ है। ठीक, अब देखिए रीजनल पार्टी क्या होता है। रीजनल पार्टी का मतलब ना जैसे स्टेट में अलग अलग पार्टी आजकल कोई बना दे रहा है, जैसे मान लीजिए आम आदमी पार्टी हो गया, ठीक है, समाजवाद पार्टी हो गया, अलग अलग पार्टी बनते जा रहा है ना, ठीक है। तो अलग अलग पार्टी जो होता है वो मतलब किसी किसी स्टेट में बना दिया जाता है, उन्हें रीजनल पार्टी कहा जाता है। और नेशनल पार्टी जैसे मान लीजिए बीजेपी हो गया, ठीक है, आपका कांग्रेस हो गया, तो ये जो बड़े बड़े पार्टी होते हैं जो नेशनल लेवल पे खड़ा होते हैं उन्हें नेशनल पार्टी कहा जाता है। अब देखिए यहाँ कहा, यहाँ बोला जा रहा है कि एक क्षेत्रीय पार्टी के लिए पार्टी के लिए पात्रता एक राष्ट्रीय पार्टी के रूप में मान्यता प्राप्त है। मतलब जो रीजनल पार्टी है वो नेशनल पार्टी को कैसे रिकॉग्नाइज कर देता है। ठीक है, देखिए इसके लिए कुछ फुल फुल कंडीशन होता है कि कोई भी रीजनल पार्टी नेशनल पार्टी कब बनता है, अगर वो लोकसभा में सीट जीत कर आता है टू परसेंट, ठीक है, लोकसभा में अगर वो चार स्टेट में अपना उनका रीजनल पार्टी है और चारों स्टेट में वो लोकसभा के टू परसेंट सीट जीत लेते हैं, यानी लोकसभा में कितने सीट होते हैं टोटल फाइव फोर्टी फाइव, इसमें दो तो एंग्लो इंडियन होते हैं, यानी फाइव फोर्टी थ्री में से, ठीक है, अगर वो दो परसेंट सीट रिजर्व करते हैं चार स्टेट, तब उन्हें नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जाता है। तो to be recognise in at least three state नहीं, चार स्टेट। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, बी सही हो जाएगा। देखिए क्या क्या है, to get one by tenth of the seat of Lok Sabha, नहीं वन बाई टेंथ की जरूरत ही नहीं पड़ती है। Get one by tenth tenth seat of parliament, नहीं ये भी जरूरत नहीं है। लोकसभा यहाँ दिया है, यहाँ पार्लियामेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए, what is zero hour? Zero hour क्या होता है? जैसे मान लीजिए हमारे पार्लियामेंट में जब भी कोई क्वेश्चन वगैरह डिस्कशन किया जाता है तो जीरो आवर होता है, ठीक है, क्वेश्चन आवर होते हैं, लंच आवर होते हैं, बिजनेस आवर होते हैं, अलग अलग ये आवर होते हैं, ठीक है। देखिए आपका जीरो आवर का शुरुआत कब हुआ होता है? बारह बजे से, बारह बजे से एक पी एम तक आपका जीरो आवर आता है, ठीक है। और क्वेश्चन आवर यानी इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन आवर, क्वेश्चन आवर कब होता है? आपका क्वेश्चन आवर एक बजे से लेकर, सॉरी ग्यारह ए एम से लेकर, सॉरी ग्यारह ए एम से ट्वेल्व पी एम तक आपका क्वेश्चन आवर आता है। इसके बाद से बारह बजे से एक बजे तक आपका जीरो आवर आता है। और लंच आवर जब खाना वाना खाते हैं एक बजे से दो बजे तक आपका लंच आवर होता है। ये तीनों आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। जैसे देखिए जीरो आवर आया है ना, तो अब की बार चांस है कि इस बार पूछा जा सकता है कि क्वेश्चन आवर क्या है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ट्वेल्व ओ क्लॉक, ठीक है, आंसर नंबर डी हो जाएगा। लिखा है यहाँ देखिए, when matter of utmost importance arise, when a money bill is introduced in the Lok Sabha, when session becomes zero, ठीक है, ये तीनों ऑप्शन इनकरेक्ट है, आपका ए ट्वेल्व ओ क्लॉक सही है, ठीक है। ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, इस बार ये काफ़ी ज़्यादा आने के चांसेज हैं कि आपका क्वेश्चन आवर क्या है। तो क्वेश्चन आवर क्या है, ये कब से शुरू होता है? ग्यारह ए एम से ट्वेल्व पी एम तक। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which, which of the following is not, not a directive principle. देखिए अब डायरेक्टिव प्रिंसिपल क्या होता है? Directive principle of state policy, ठीक है, ये पार्ट फोर्थ में है। किस पार्ट में है? पार्ट फोर्थ में। और directive principle of state policy कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है, ठीक है, मतलब कहाँ से बोरो किया गया है? तो ये आपका आयरलैंड से बोरो किया गया है, ठीक है। कहाँ से बोरो किया गया है? आयरलैंड से बोरो किया है, बोरो किया गया है, ठीक है। देखिए ये आर्टिकल थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन, आर्टिकल थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन तक आता है, ठीक है। और देखिए इन्हें doctor B R Ambedkar, doctor B R Ambedkar इन्होंने कहा था कि जो हमारा डीपीएसपी है वो क्या है? Novel feature of the Indian constitution. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ऐसे पूछा जा सकता है कि novel feature of Indian constitution DPSP को किसने कहा था? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर। कौन? डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहे थे। और इसमें कितने आर्टिकल हैं डीपीएस में? छत्तीस से इक्यावन तक है, ठीक है। और किसमें आता है? पार्ट फोर में आता है। और ये कहाँ से लिया गया है? तो आयरलैंड से लिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। टू राइज और न्यूट्रिशन। देखिए डीपीएसपी ना स्टेट लेवल पे होता है, ठीक है, तो ये न्यूट्रिशन को राइज करता है, हाँ न्यूट्रिशन को ये राइज करता है, ठीक है। टू डेवलप साइंटिफिक टेम्पर, हाँ ये साइंटिफिक टेम्पर को भी डेवलप करता है। To promote economics interest of weaker sections, हाँ ये वीकर सेक्शन को भी प्रमोट करता है। To separate judicial from executive, नहीं ये जो आपका है ये नॉट करेक्ट है। ऐसे देखिए यहाँ लिखा है ना to separate judiciary from executive, जैसे मान लीजिए कि जो सुप्रीम सॉरी हाई कोर्ट है, वो हाई कोर्ट में जो भी लॉ अगर दिया जाएगा वो एग्जीक्यूटिव से अलग कर देगा, नहीं ना, ये दोनों एक ही जैसे है ना, इंटीग्रेटेड है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who is the chairman of drafting committee of Indian constitution. अब पूछा जा रहा है कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे, तो हमारे ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर दिया है यहाँ पे, हाँ डॉक्टर बी आर अंबेडकर। अब देखिए थोड़ा ड्राफ्टिंग कमेटी के बारे में जान लेते हैं। ड्राफ्टिंग कमेटी को कब लाया गया, उनतीस अगस्त, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में लाया गया है। और ड्राफ्टिंग कमेटी में, ठीक है, ड्राफ्टिंग कमेटी में कितने मेंबर थे, तो हमारे सात मेंबर थे, ठीक है, ठीक है। तो ड्राफ्टिंग कमेटी क्या है, जैसे जो न्यू कॉन्स्टिट्यूशन हमारा तैयार कर रहा है, जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तैयार किया जा रहा था तो कुछ लोगों को चुना गया, यही लोग मिलकर नया कॉन्स्टिट्यूशन को बनाएंगे, तो उसको ही कहा जाता है ड्राफ्टिंग कमेटी। तो उनको कौन चेयर करते थे, तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर। और इसमें कितने मेंबर थे, तो सात मेंबर थे। कब आया था ये, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में लाया गया, ठीक है, ये लिख लीजिएगा लोग, ठीक है। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। आज का क्वेश्चन है अगला, who has the power of judicial review in the Indian constitution. अब देखिए जुडिशियल रिव्यू, जुडिशियल रिव्यू कहाँ से बोरो किया गया है, यूएसए से। और इसी के जैसे एक होता है जुडिशियल एक्टिविज्म। देखिए ये बिहार बोर्ड में आया है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि बिहार का क्वेश्चन सर करवाइए। देखिए बिहार का भी क्वेश्चन हो रहा है, सब जगह के क्वेश्चन हम करवाते हैं, ठीक है। जो मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है उसको हायर कर लिया जाता है यहाँ पे कि हाँ ये बिहार बोर्ड का है। बाकी वो चंडीगढ़ का क्वेश्चन वो भी आया है बिहार में, ये भी जो बिहार का क्वेश्चन ये भी कर्नाटका में आया, NTSE में आया है, ठीक है। तो जो बार बार क्वेश्चन को आता है ना उसको हम रिपीट ना करके, मान लीजिए बिहार बोर्ड से में आया है जुडिशियल रिव्यू और यही आपका चंडीगढ़ में आया है, तो उसको हम ना लेकर बिहार बोर्ड वाले के लिए लेते हैं। तो आप लोग बिल्कुल टेंशन ना लें, बिहार बोर्ड हर स्टेट का एग्जाम का करवाया जा रहा है यहाँ पे प्रीवियस क्वेश्चन और साथ ही NTSE का, ठीक है। देखिए जुडिशियल रिव्यू आपका यूएसए में है और जुडिशियल एक्टिविज्म भी आपका एक यूएसए में है, ठीक है।
चलिए देखिए आपका जुडिशियल रिव्यू क्या होता है। जुडिशियल रिव्यू के बारे में हम आपको थोड़ा सा बता देते हैं। जैसे जुडिशियल रिव्यू के मतलब हुआ ना कि कोई भी पार्लियामेंट लॉ बना देता है, ठीक है, लॉ बना दिया गया पार्लियामेंट में आपके, और वह लॉ आपके फंडामेंटल राइट को क्या करता है, वायलेट करता है। आपके फंडामेंटल राइट जो आपका कुछ अधिकार दिया गया है फंडामेंटल राइट में, उसको क्या करता है, हस्तक्षेप करता है। तब सुप्रीम कोर्ट के पास ऑर्डर है, उनके पास पावर है कि उस लॉ को क्या कर देगा, नल एंड वॉइड, उसको कह देगा कि ये लॉ लागू हमारे देश में नहीं किया जा सकता है। इसको क्या कहते हैं, जुडिशियल रिव्यू। देखिए ये आपके स्टेट मतलब हाई कोर्ट में भी पावर है और सुप्रीम कोर्ट में भी पावर है, ठीक है। ये हाई कोर्ट को भी पावर दिया गया जुडिशियल रिव्यू को और सुप्रीम कोर्ट को भी। यहाँ देखिए क्या दिया, ओनली सुप्रीम कोर्ट नहीं, गलत है, ओनली हाई कोर्ट नहीं, गलत है, प्रेसिडेंट नहीं, गलत है, both Supreme Court and high court दोनों को आपके जुडिशियल जुडिशियल रिव्यू को पावर दिया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, who made the Indian constitution. Indian constitution को कौन बनाया था? तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को constitution assembly, British parliament, Indian parliament, governor general. Governor general तो कुछ बनाया ही नहीं थे। इंडियन पार्लियामेंट, इंडियन पार्लियामेंट कब हुआ भाई? जब हमारा देश आज़ाद हो गया उसके बाद ना इंडियन पार्लियामेंट वगैरह ये सब बना 1950 में, ठीक है। ब्रिटिश पार्लियामेंट नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली कब आया था? 9 दिसंबर 1946 में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का निर्माण हुआ था, ठीक है। उसके बाद से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का नींव रखा गया और वही ड्राफ्टिंग कमेटी को, जो drafting committee doctor B R Ambedkar थे, वही न्यू कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण किया, ठीक है। तो ये हो गया आज के लेक्चर के हमारे 10 क्वेश्चन, ठीक है। ये भी देखिए बिहार से है, बिहार में क्वेश्चन आया हुआ है। तो कुछ लोग बिहार बोर्ड के बच्चे हैं जो बोल रहे हैं सर बिहार के क्वेश्चन नहीं करवा रहे। देखिए हम बिहार या हर स्टेट का क्वेश्चन करवाएंगे, आप पेशेंस रखिए और पढ़ते रहिए कंटिन्यू, और बार बार आप रिवीजन कीजिए। कोई भी दिक्कत होता है तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आप मेरे से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपको दिक्कत होता है आप कमेंट कीजिए, हम रिप्लाई देंगे, ठीक है। और देखिए आप क्या करेंगे, मल्टीपल टाइम रिवीजन करेंगे तभी आप अच्छा मार्क्स ला सकते हैं, ठीक है। बाकी हम हमेशा आपके साथ बने रहेंगे टिल द एग्जाम तक, जब तक आपका एग्जाम है। कोशिश मेरा यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करवा दूँ प्रीवियस ईयर का और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी, और कुछ लेक्चर भी अपलोड करूँ आप लोगों को छोटे छोटे टॉपिक बनाकर, ठीक है, ताकि आपके एग्जाम में ज़्यादा हेल्पफुल हो, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए जोश के साथ। Thank you for watching, have a nice day.